जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा कि द मिंग घायल हो गया है और वो ज़्यादा नहीं भाग सकता है, लेकिन फिर भी अमिंग उसे उठाकर वहाँ से ले जाने लगता है। लेकिन कैसे ना कैसे करके बीबी दोंग उन तक पहुँच जाती है और उनसे कहती है कि तुम अब मरने वाले हो, तुमने हमारे एक Soul Land मास्टर को भी मार डाला है, इसलिए तुम अब बिल्कुल नहीं बचोगे। अमिंग और दामिंग को चारों तरफ़ से एल्डर्स ने घेर लिया था और बीबी दोंग अब उनकी स्पिरिट रिंग और स्पिरिट बोन लेने के लिए आगे बढ़ रही होती है। टैंग शैंग और जीवू अब वहाँ पहुँच गए हैं और वो इनविजिबल होकर इस दृश्य को देख रहे हैं। हालाँकि उनके इनविजिबिलिटी उन्हें बीबी दोंग से छुपा कर रख सकती है, लेकिन वो अमिंग और दमिंग को कैसे बचाए, उन्हें समझ नहीं आ रहा था। जीवू टैंग शैंग से पूछती भी है कि अब उन्हें क्या करना चाहिए। वहीं अब बीबी दोंग अपनी स्पिरिट पार से उन दोनों को लॉक कर देती है और वो दोनों ना टूटने वाले बंधन में फंस जाते हैं। अब अमिंग को पता चल जाता है कि अब अगर वो नहीं छूटे तो वो सुसाइड भी नहीं कर पाएँगे, क्योंकि अब बीबी दोंग का अटैक उन पर इतनी तेज़ी से आएगा कि उनको ऐसा करने का समय ही नहीं मिलेगा। वो सुसाइड करके बीबी दोंग का नुकसान करना चाहते थे, लेकिन अब शायद उन्हें ऐसा भी करने को नहीं मिल रहा है। इनके बीच स्ट्रगल चल रहा था कि तभी तैंग शैंग एक तरीका सोचता है और कहता है कि वो पर्पल गॉड लाइट का यूज़ करके स्पिरिट के लॉक को तोड़ेगा। ऐसा होने से आमिंग और दामिंग खतरे से निकल जाएँगे। उसके बाद मैं बाकी एल्डर्स पर अपनी सी गॉड की लाइट का यूज़ करूँगा और उन्हें रोकूँगा। तब तक तुम दमिंग और आमिंग को वहाँ से दूर ले जाना, फिर तुरंत मैं तुम्हें कवर देने आ जाऊँगा और हम वहाँ से भाग जाएँगे। मैं बीवी तोंग को अपनी ब्लू सिल्वर फ़ील्ड से डिस्टर्ब करूँगा, जिससे वो हम पर हमला नहीं कर पाएगी और न ही हमारी लोकेशन ढूंढ पाएगी। जीवू इस प्लान से खुश नहीं थी, क्योंकि भले ही बीबी तोंग की उनसे हेड ऑन फाइट नहीं हो रही है, लेकिन तांग शैंग का इस ज्वालामुखी के सामने इस तरह अकेले रहना खतरे से कम नहीं है। लेकिन क्योंकि उनके पास अब और कोई चारा नहीं था, इसलिए तांग शैंग उसे चिंता न करने को कहता है। वहीं बीबी डोंग उनको लॉक करके अब उनको मारने के लिए आगे बढ़ ही रही होती है कि तभी तांग शैंग इनविजिबल होकर अपनी पर्पल गॉड लाइट का यूज़ करता है और बीबी डोंग को पीछे धकेल देता है। अब उसकी स्पिरिट का लॉक भी टूट जाता है और दोनों बीस फ्री हो जाते हैं। बीस समझ जाते हैं कि तांग शंग और जीवू आ गए हैं। सभी एल्डर्स भी काफ़ी हैरान होते हैं और वो तुरंत बीस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन तभी वहाँ तांग शैंग आ जाता है और वो सी गॉड के लाइट से सभी एल्डर्स पर एक साथ हमला कर देता है। सभी एल्डर्स सी गॉड के लाइट से जलने लगते हैं और उन सभी को काफ़ी ज़्यादा कष्ट होने लगता है। वो लोग इधर से उधर भागने लगते हैं। वहीं बाकी एल्डर्स को वो अपनी ब्लू सिल्वर डोमेन को फैलाकर ब्लू सिल्वर प्लांट से रोक देता है। अब बीबी डोंग के ऊपर ब्लू सिल्वर डोमेन काम करने लगती है और उसकी राक्षसा डोमेन टूटने लगती है। अब वो दोनों बीस भी ग्रेविटी कंट्रोल टेक्निक का यूज़ करके बीबी डोंग को लॉक कर देते हैं। बीबी डोंग की बॉडी अब इन दोनों बीस की वजह से कहीं हिल डुल नहीं पा रही है। वो एल्डर्स अब समझ नहीं पा रहे होते हैं कि आखिर ये लाइट उनका पीछा क्यों कर रही है। वो इससे अपना पीछा नहीं छुड़ा पा रहे होते। टैंग शैंग अब घोस्ट मास्टर के सामने आता है और उसे क्विन मिंग की याद दिलाता है।
घोस्ट मास्टर समझ जाते हैं कि ये तैंग शैंग है और ये क्विंग मिंग की मौत का बदला लेकर रहेगा। तैंग शैंग कहता है कि चाहे ये सी गॉड की लाइट है या क्विंग मिंग की फ्लेम, ये दोनों ही तुम्हारी मौत बनकर तुम्हारे सामने खड़ी हैं। अब घोस्ट मास्टर सीधा तांग शैंग पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन उसका एक भी अटैक तांग शैंग पर काम नहीं करता। तांग शैंग के अंदर प्रतिशोध की भावना आग के रूप में बाहर आ रही है और अब वो और ज्यादा देर न करते हुए सी गॉड का ट्राइडेंट यूज करता है। उसकी ट्राइडेंट को देखकर सभी एल्डर शॉक हो जाते हैं और सोचने लगते हैं कि भला ये कैसा हथियार है। अब तांग शैंग ट्राइडेंट की मदद से सीधा घोस्ट मास्टर पर हमला कर देता है और घोस्ट मास्टर की वहीं बेरहमी से मृत्यु हो जाती है, जिसके बाद ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।